हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Tet Fact Academy में। मैं हूं शशिकांत राय और आज का जो वीडियो है वो बिहार शिक्षक बहाली को लेकर के है, लेकिन ये वीडियो जो है बिहार शिक्षक बहाली 2021 को लेकर के है। जी हाँ, बिहार शिक्षक बहाली 2021 को लेकर के है और इसमें हम बात करेंगे कि बिहार शिक्षक नियमावली जो नई बनी है 2020 की, उसके बारे में यहाँ पे कुछ हम जो है बातें आपके सामने रखने जा रहे हैं और धीरे धीरे करके एक एक पॉइंट जो है मतलब हम अपने वीडियो में जो है लगातार रखते रहेंगे। तो बिहार शिक्षक बहाली 2020 की जो नया अधिनियम है उसकी जानकारी पाने के लिए आप हमारे चैनल को जो है सब्सक्राइब कर सकते हैं और अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। यहाँ पे जो आज हम आपके सामने जो मुद्दा उठाने जा रहे हैं, इसमें कि जो सरकार है जो कह रही है कि आगामी जितनी भी भर्तियाँ होंगी वो ऑनलाइन पोर्टल के माध्यम से होंगी या ऑनलाइन ली जाएंगी। तो मैंने क्या किया कि जो ये बिहार पंचायत प्राथमिक शिक्षक अधिनियम जो 2020 का जो नई शिक्षक नियमावली है इसको जो है मैंने खोज लिया है और इसका जो लेटर है वो मुझे मिला है और उस लेटर में जो है ये साफ तौर पे लिखा हुआ है कि जो आवेदन की जो प्रक्रिया होगी वो जो है पूर्ववत ही रहेगी, ठीक है। और यहाँ पे हम आपको जो है उसकी कटिंग भी जो है डिस्प्ले कर देंगे स्क्रीन पे, आप उसको देख सकते हैं ताकि कोई कमेंट बॉक्स में ये ना कह पाए कि जो है हम गलत कमेंट कर रहे हैं, गलत इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं। तो यहाँ पे हम आपको जो है शो कर दे रहे हैं, ठीक है। उसमें जो है बिल्कुल स्पष्ट रूप से रखा लिखा गया है कि चाहे आपकी जो है पंचायत की जो है प्राथमिक शिक्षक की भर्ती हो, चाहे प्रखंड की हो, चाहे आपकी जिला परिषद की हो, चाहे नगर परिषद, नगर पंचायत, कोई भी नियोजन इकाई की जो भर्ती होगी वो जो उसका जो आवेदन लिया जाएगा उसका जो माध्यम होगा वो जो है आवेदन हाथों हाथ लिए जाएंगे या स्पीड पोस्ट के माध्यम से लिए जाएंगे, जैसा कि पहले से लिया जाता रहा है, ठीक है। तो ये तो बिल्कुल स्पष्ट हो गया है कि यहाँ पे जो है अब किसी भी प्रकार की ऑनलाइन बहाली जो है आगामी दिनों में नहीं देखने के लिए मिलेगी। यानी कि बिहार शिक्षक अधिनियम जो 2020 जो नया बनाया गया है उसमें स्पष्ट रूप से उल्लेख कर दिया गया है कि जो प्रक्रिया पहले अपनाई जाती है वो प्रक्रिया ही अपनाई जाएगी और नियोजन इकाई वार ही आवेदन जो है लिए जाएंगे। हाँ, इसमें एक चीज़ जो है थोड़ी सी नई देखने के लिए मिल रही है, नीचे एक जगह जो है पॉइंट आउट किया गया है कि यहाँ पर जो है सरकार चाहे, यानी कि ये एक प्रकार से मतलब प्रस्तावित है और सरकार के ऊपर जो है छोड़ दिया गया है उस नियमावली में कि अगर सरकार चाहे तो एनआईसी पोर्टल बना करके आवेदन ले सकती है, लेकिन इसको जो है मतलब संभावित रखा गया है और ये पूरी तरीके से सरकार के ऊपर जो है छोड़ दिया गया है कि अगर वो चाहे तो जो आगामी जो बहालियां होंगी उनको जो है आप जो है ऑनलाइन ले सकते हैं एनआईसी डाटा पोर्टल बना के, लेकिन अभी तक ऐसा कोई पोर्टल बना नहीं है और ना ही जो है कोई चीज़ सुनने में ऐसी आ रही है। और यही चीज़ जो है बिहार स्टेट 2019 में भी देखने के लिए मिलेगी, क्योंकि बिहार स्टेट 2019 की जो वैकेंसी होनी है वो जो है बिहार शिक्षक अधिनियम जो 2020 नया बना है उसी के आधार पे होनी है। तो फिलहाल तो यहाँ पे शिक्षा मंत्री ने कहा है कि हम ऑनलाइन करेंगे और सेंट्रलाइज करेंगे, तो देखते हैं कि करते हैं कि नहीं करते हैं, क्योंकि उनकी बात में थोड़ा सा जो है संशय इसलिए आ रहा है क्योंकि जो बिहार शिक्षक अधिनियम 2020 की जो नई नियमावली है उसमें जो पॉइंट करके लिखा गया है कि आवेदन जो है ऑफलाइन ही लिए जाएंगे और नियोजन इकाई वार लिए जाएंगे। तो यहाँ पे ये जो है थोड़ा सा संशय उत्पन्न करता है कि बिहार स्टेट 2019 की बहाली जो है वो ऑनलाइन होगी कि नहीं होगी। तो ये वीडियो मेरा इसी संदर्भ में था।
कि इस इस नोटिफिकेशंस पे जो पॉइंट नंबर में जो बात रखी गई है कि आवेदन जो है बाई हैंड लिए जाएंगे, स्पीड पोस्ट के माध्यम से लिए जाएंगे, इस पर हमको आज ही से जो है डिमांड करना शुरू करना पड़ेगा। यानी कि हम लोग को जो है सभी लोगों को एक होकर के इसके लिए आज ही से जो है कोई ना कोई कैंपेन चलाना पड़ेगा या सरकार के सामने ये मांग रखनी पड़ेगी कि आप इस पॉइंट को जो है डिसमिस कर दीजिए। यानी कि बिहार शिक्षक अधिनियम 2020 में जो पॉइंट दिया हुआ है उसको जो है डिसमिस कर दिया जाए। जो आवेदन लेने के लिए जो जिक्र किया गया है बाई हैंड और स्पीड पोस्ट के माध्यम से, उसको जो है डिसमिस करके और उसकी जगह पे पूर्णता संशोधित करके जो है ऑनलाइन बहाली की जो है मांग हम लोग को रखनी चाहिए और उसमें पूरा का पूरा प्रक्रिया जो है ऑनलाइन किया जाए। ये वीडियो इसी संदर्भ में था और यहाँ पे हम आपको अवगत करा देना चाहते हैं कि नई शिक्षक नियमावली जो 2020 बनी है उसमें जो है किसी भी प्रकार का कोई परिवर्तन मुझे देखने के लिए नहीं मिला है। लगभग जो है पुरानी चीज़ें ही जो है लागू की गई हैं, कुछ पॉइंट्स को जो है चेंज किया गया है और उन पॉइंट्स को हम वीडियो में आपके सामने जो है लेकर आते रहेंगे। तो उन वीडियो के नोटिफिकेशंस पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सब्सक्राइब करने के लिए आपको जो है बेल आइकन पर प्रेस करना पड़ेगा ताकि आपको जो है सारे नोटिफिकेशंस मिल सकें, ठीक है। तो अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। शेयर इसलिए करिएगा ताकि ये इन्फॉर्मेशन सबके पास पहुंच जाए कि आगामी बिहार शिक्षक बहाली जो भी होने वाली है वो भी जो है ऑफलाइन मोड में ही होंगी और अगर ऑनलाइन लिया जाना होगा तो सरकार की तरफ से सूचित किया जाएगा और पूरी तरीके से सरकार के ऊपर डिपेंड करेगा कि ऑनलाइन बहाली लें कि ना हो ना लें। लेकिन फिलहाल यहाँ पे 100% बिल्कुल ये तय है कि जो आगामी जो बहालियाँ होंगी 2021 में या 2022 में जब भी होंगी वो जो है ऑफलाइन मोड में ही होंगी, जैसे पहले की तरह आवेदन लिए जाते हैं बाई हैंड और स्पीड पोस्ट माध्यम से, ठीक है। तो जल्दी मिलते हैं अपने नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, धन्यवाद।